दोस्तों, छोटे पर्दे के लोकप्रिय किरदार appu series को बड़े पर्दे पर लाने का एक खूबसूरत प्रयास animation film appu के द्वारा। छोटे बच्चे जानवरों पर बने किरदारों को काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं, लेकिन जंगल का जीवन बस्तियों में रहने वाले इंसान को भाए और घर के बड़े अपने बच्चों को लेकर ऐसी फिल्में देखने सिनेमा घर तक आएँ, बड़ा मुश्किल काम है। नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Gossip Wali Gallery में। वैसे एक बात कहूँगा, इसके लिए appu जैसी फिल्म का बनाना भी साहस के भरा काम ही है। disney के animation फिल्में भारत में खूब चलती हैं, लेकिन तुलना में देखा जाए appu को सिर्फ डेढ़ सौ स्क्रीन पर रिलीज़ करने का फैसला बिल्कुल सही फैसला मुझे लगा। अगर फिल्म आपके घर के आसपास लगी हो तो आपका बच्चा छोटा है या बच्चे अभी किंडरगार्टन या नर्सरी में पढ़ रहे हो तो फिल्म आप उन्हें ज़रूर ले जाकर दिखा सकते हैं। वैसे एक बात कहूँगा, फिल्म appu की कहानी वहाँ से शुरू हो रही है जहाँ शिकारियों का दल एक हाथी को लेकर ट्रक के पीछे भाग रहा होता है। एक नन्हा हाथी appu उस ट्रक का पीछा करता है, उसके बूते पर बाहर की बात है ट्रक को रोक पाना। लड़खड़ाकर गिरता है, बेहोश होता है, आंखें खुलती हैं, सामने टाइगर दिखाई देता है। टाइगर जो एक घरेलू कुत्ते का नाम है, घबराइए मत, अपने मालिकों से बिछड़ चुका है, बातूनी है लेकिन appu का सहारा बन चुका है। appu इसकी राम कहानी सुनाता है और खुद भी बताता है कि वो वहाँ कैसे पहुँचा। अब इन सब कहानी के बीच अगर एक बच्ची भी आती है जो शिकारियों के चंगुल से निकलकर भाग रही होती है, तितली को भी वो आज़ाद करा चुकी होती है, appu के उस अड्डे का पता मिल जाता है। पापा को शिकारियों ने कैद कर रखा है, मुश्किल वक्त में उसे अपनी दादी की याद आती है। और इस पूरी की पूरी कहानी की बात करें, तितली और इन बड़े पर्दे पर रिलीज होने वाली animation film जैसी फिल्म appu अगर देखा जाए तो मुझे बिल्कुल नहीं लगी। एक साधारण किरदार की सरल कहानी कहती है कि फिल्म शायद OTT के लिए बनी थी, पर इन दिनों OTT की तरफ से सिनेमाघरों में एक अनिवार्य प्रदर्शन सी लगा दी गई है। शर्त के चलते सिनेमाघर तक जा पहुंची। फिल्म पहले दो फरवरी को रिलीज होने वाली थी, हफ्ता हफ्ता करते आगे खिसकते फिल्म फिल्म आखिर अप्रैल तक जा पहुंची। स्कूली बच्चे खासकर नर्सरी और किंडरगार्टन के बच्चों की फिल्म सामूहिक रूप से दिखाई जा सकती है, साथ ही उनके अभिभावक भी आ गए तो फिल्म का एक अच्छा बिजनेस मॉडल बन सकता है। वैसे प्रसन्नजीत, अजय वेलू और आयुष्मान ने करके एक बेसिक सी animation film को तैयार कर कहानी को बनाया है, जैसी कहानियां बच्चे अक्षर ज्ञान के साथ किताबों में पढ़ रहे होते हैं। फिल्म को बनाने वालों एक गेमिंग कंपनी की बात करें वो भी शामिल है। और सबसे खूबसूरत बात है कि सिनेमा घर तक appu को पहुंचाने की अगली मंजिल एक किरदार पर बना बच्चों का कोई वीडियो गेम हो। औसत कहानी, औसत डबिंग, औसत animation वाली फिल्म का संगीत भी थोड़ा सा एवरेज आपको लगने वाला है, लेकिन हाँ वन टाइम वॉच जरूर कहूँगा। लेकिन इस फिल्म को देखकर खूब किलकारी मारकर हंसे, ऐसे मौके पर फिल्म देखा जाए थोड़ी कम लगी, लेकिन चूंकि फिल्म करीब नब्बे मिनट की है तो बच्चों के साथ थोड़ा टाइम स्पेंड करने का वक्त आप भी इसे देख सकते हैं और इंजॉय कर सकते हैं। I hope कि ये वन टाइम वॉच होने के साथ ही हमारी जानकारी के लिए वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल ना भूलेगा। और हमारे यूट्यूब चैनल Gossip Wali Gallery को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल मत भूलिएगा।